नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel learning hub में। आज हम लोग अनुपात और समानुपात से जुड़े हुए करीब करीब पाँच छह प्रश्नों को देखेंगे। ये काफ़ी छोटे छोटे प्रश्न हैं, लेकिन एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं। तो आइए चलिए देखते हैं इस तरह के प्रश्नों को एग्जाम में कैसे डील करना है और कैसे सॉल्व करना है। देखिए दोस्तों, दिया हुआ है ए अनुपात बी दिया हुआ, बी अनुपात सी दिया हुआ और पूछा है ए अनुपात सी निकालना है। तो चलिए कैसे देखेंगे कैसे सॉल्व करना है। हमें पूछा है ए अनुपात सी निकालना है, तो क्या करेंगे, ये दो अनुपात तीन दिया हुआ है, इसको दो बट्टे तीन लिखेंगे और मल्टीप्लाई करेंगे। बी बी ये जो दिया हुआ ना चार अनुपात पाँच, तो इसको लिखेंगे चार बटे पाँच। अगर ये कटता है क्रॉस मल्टीप्लीकेशन तो काट देंगे, नहीं कटता है तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा चार दूनी आठ और ये हो जाएगा पंद्रह, यानी आंसर हमारा क्या हो जाएगा आठ अनुपात पंद्रह। ठीक है, आठ अनुपात पंद्रह हमारा ऑप्शन में कौन सा है, सी नंबर, आठ अनुपात पंद्रह आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट question देखते हैं। देखिए इस प्रश्न में ए अनुपात बी दिया हुआ, बी अनुपात सी दिया हुआ और सी अनुपात दिया हुआ। पूछा ए अनुपात डी क्या होगा, तो लिखते हैं ए अनुपात डी हमें निकालना है, तो क्या करेंगे तीन बट्टे चार मल्टीप्लाई दो बट्टे पांच मल्टीप्लाई तीन बट्टे पांच। अगर ये मैंने बोला क्रॉस मल्टीप्लिकेशन में कटता है तो काट दीजिए, तो देखते हैं, देखिए ये जो है कट जाएगा, दो से दो बार में चला जाएगा और बाकी कोई नहीं कटने वाला, तो लिखते हैं ये हो जाएगा तीन तिहाई नौ और ये पाँच पच्चीस दूनी पचास। तो आंसर क्या आ रहा हमारा दोस्तों, नाइन नौ अनुपात पचास आ रहा। तो आंसर में हमारा ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा, नौ अनुपात पचास, ये वाला आंसर हो जाएगा। ठीक है, और अब एक और प्रश्न, तीसरा प्रश्न देखते हैं। अगेन ये ए अनुपात दिया हुआ, ए अनुपात बी दिया हुआ, बी अनुपात सी दिया हुआ और सी अनुपात डी दिया हुआ। पूछा ए अनुपात डी कितना होगा, तो हमें निकालना है ए अनुपात डी। तो इसको निकालते हैं, क्या लिखना है, तीन बटे चार लिखना है, गुना पांच बटे सात लिखना है, गुना आठ बटे नौ लिखना है। क्रॉस में देखेंगे कटता है क्या, तो हाँ क्रॉस में कट रहा, चार से दो बार में कट गया, चार दूनी आठ, और तीन से कट गया, तीन तिहाई नौ, पांच बचा सात बचा तीन बचा, नहीं कटेगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा पांच गुना दो, ऊपर वाला को मल्टीप्लाई करेंगे ऊपर वाले से, यानी पांच गुना दो हो गया दस, और नीचे में आ रहा सात गुना तीन यानी इक्कीस आ रहा। तो आंसर हमारा हो जाएगा दस अनुपात इक्कीस।
दस अनुपात इक्कीस देखते हैं तो अनु, हमारा जो आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी दस अनुपात इक्कीस, ठीक है। सीजीएल में पूछा गया, देख लीजिए question. और एक और question, ए बी दिया हुआ, बी सी दिया हुआ, सी डी दिया हुआ, डी ई दिया हुआ, ए ई पूछ रहा। तो चलिए इसको भी सॉल्व करते हैं हम लोग। पूछा है ए अनुपात ई कितना होगा, ठीक है। तो लिखते हैं पांच बटे नौ इंटू चार बटे तीन इंटू दो बटे तीन इंटू दो बटे पाँच, ठीक है दोस्तों। अब हम लोग काटते हैं, अगर जो भी कटता है तो पांच से कट गया पांच बार में, ठीक है। और हमारा और कुछ कट रहा है, और कुछ नहीं कट रहा, तो चार दूनी आठ और दूनी सोलह, और नीचे में आ जाएगा नौ तीन सत्ताईस, तीन तीन नौ और नौ इक्यासी, इक्यासी, तीन तीन नौ और नौ इक्यासी। तो हमारा आंसर हो जाना चाहिए सोलह अनुपात इक्यासी, सोलह अनुपात इक्यासी देखते हैं ऑप्शन में, तो हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है सोलह अनुपात इक्यासी, ये आंसर हो जाएगा, ठीक है। और भी प्रश्न है, हम्म, एक और प्रश्न है, ये ए बी दिया हुआ, बी सी दिया हुआ, तो ए बी सी का निकालना है, ठीक है। चलिए इसको भी सॉल्व कर लेते हैं। देखिए ए अनुपात बी अनुपात सी निकालना है, ठीक है। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए क्या दिया हुआ, ए बी सी, ठीक है, यहाँ ऐसे करेंगे इसको। ए बी दिया हुआ कितना, तो ए बी दिया हुआ दो अनुपात पांच, दो अनुपात पांच दिया हुआ है, ठीक है। उसके बाद बी सी कितना दिया हुआ, तीन अनुपात चार, तो इसको यहाँ लिखेंगे। बी सी कितना दिया हुआ, बी सी दिया हुआ तीन अनुपात चार, और ए बी और बी सी अब कुछ नहीं दिया हुआ, ठीक है। तो क्या करेंगे हम लोग यहाँ पे, ये जो खाली स्थान बच गया ना, यहाँ पे ये पांच लिख देंगे, ठीक है। पांच मैंने लिख दिया खाली स्थान में, और यहाँ जो खाली स्थान बचा हुआ वहां पे ये तीन लिख देंगे, बस हो गया काम। अब इसको क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, दो को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा छः, पांच को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा पंद्रह, और पांच को चार से करेंगे तो मल्टीप्लाई तो ये हो जाएगा बीस। कटने का रहेगा तो काट देंगे, नहीं कटने का रहेगा तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ए अनुपात बी अनुपात सी हमारा आंसर हो जाएगा छः पंद्रह बीस, छः पंद्रह बीस है ना, यहाँ पे छः पंद्रह बीस है, ठीक है दोस्तों। तो ये अपना यहाँ बन गया। और भी देखते हैं question है क्या, हाँ और भी question है। ए बी दिया हुआ, बी सी दिया हुआ, ए बी सी निकालना है, तो चलिए इसको भी करते हैं। ए बी सी निकालना है, ठीक है। तो ए बी सी, कितना दिया हुआ? तीन अनुपात पाँच, बी सी कितना दिया हुआ? दो अनुपात तीन। करते हैं, यहाँ पे क्या लिखेंगे हम लोग, यहाँ पे हम लोग लिख देंगे जो ये पाँच है, खाली ये पाँच है ना, इसको लिख देंगे। यहाँ पे दो है तो यहाँ पे दो लिख देंगे, बस मल्टीप्लाई कर देंगे, तीन से तीन दूनी छः, पाँच दूनी दस और ये पंद्रह। ठीक है, तो ये कटने का संभावना है नहीं, छः दस पंद्रह आंसर हो जाएगा, छः दस पंद्रह, छः दस पंद्रह, ये वाला हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये होता है फिनिश यहाँ पे। I hope कि ये वीडियो पसंद आया। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। इस तरह के वीडियो आपको और भी कई सारे मिलेंगे हमारे प्लेलिस्ट में, और बहुत सारे वीडियो मैंने डाला है, उसको देखिएगा और कमेंट करके बताइए कैसा लगा वीडियो। Thank you.